हेलो फ्रेंड्स, आज हम बिना प्याज लहसुन की parwal aloo ki sabji बनाएँगे, जिसको आप रोटी, पराठा और चावल के साथ खा सकते हैं। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे parwal aloo ki sabji। इसके लिए हम दो आलू को ऐसे काट के रखे हैं और परवल का ऊपर का छिलका निकाल के इसको ऐसे बीच से काट दिए हैं। दस पंद्रह काजू को हम पानी में भिगा के रखे हैं और कुछ मलाई लिए हैं। दूध के जो मलाई जमता है ये फ्रेश मलाई है। काजू और मलाई को एक साथ ब्लेंड करेंगे। दो टमाटर लिए हैं, अदरक लिए हैं, एक हरी मिर्च और धनिया पत्ता, इसको भी एक साथ ब्लेंड करेंगे। मसाला में हम लिए हैं वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून जीरा powder, one tablespoon Kashmiri red chilli powder, one teaspoon garam masala और वन टीस्पून धनिया पाउडर, कुछ कस्तूरी मेथी और नमक स्वाद के हिसाब से लेंगे। अभी चलिए पहले काजू और जो मलाई रखे थे इसको एक साथ ब्लेंड कर लेंगे। इसको ब्लेंड करके एक बर्तन में निकाल देंगे और एक साइड में रख लेंगे। अदरक, हरी मिर्च और धनिया पत्ता को थोड़ा सा पानी डाल के ब्लेंड कर लेंगे। अभी इसको निकाल के एक बर्तन में रख लेंगे। अभी चलिए नेक्स्ट प्रोसेस को। अभी हम कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई में डाल देंगे ऑयल। ऑयल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद थोड़ा सा नमक डालेंगे और परवल को इसमें फ्राई करेंगे। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसको निकाल देंगे। अभी एक तरफ से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, इसको पलटाएंगे और दूसरे तरफ पे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। देखिए थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी इसी कढ़ाई में थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डालेंगे। अभी इसको आलू को इसमें फ्राई करेंगे। आलू को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, इसके बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी इसको एक दूसरे बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल के हाफ बॉयल कर लेंगे। अभी आलू को निकाल के हम थोड़ा सा हाफ बॉयल कर लेंगे, क्योंकि जब सब्जी बनाएंगे तो ज़्यादा देर नहीं लगेगा। अभी उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल हम डाल दिए हैं और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा खड़ा मसाला।
और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जीरा और एक मिर्ची डाल देंगे, लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद इसमें डाल देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर। और इसको जब कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे, गैस का फ्लेम को लो कर दीजिए। अभी जो धनिया पत्ता, टमाटर, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखे थे, इसको डाल देंगे और इसको अच्छे से लेंगे। जैसे कढ़ाई के ऊपर ऑयल छोड़ने लगेगा तब आपको पता चल जाएगा ये हो गया है। थोड़ा चम्मच चला लेंगे, ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। देखिए अभी ड्राई हो गया है। अभी हम इसमें मसाला डालेंगे। अभी धनिया पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाला जल ना जाए इसीलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, कढ़ाई के ऊपर देखेंगे थोड़ा सा ऑयल छूटने लगेगा, तब आपको पता चल जाएगा मसाला अच्छे से हो गया है। और बीच बीच में थोड़ा चम्मच चला लेंगे। अभी देखिए ऑयल छूटने लगा है मसाले के ऊपर। अभी मसाला हो गया है। अभी इसमें जो काजू, अभी हम इसमें काजू और मलाई का जो पेस्ट बना के रखे थे इसको डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा चम्मच चला लेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के हिसाब से और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर छोड़ देंगे इसको। जैसे देखेंगे इसके ऊपर ऑयल छोड़ने लगेगा तब आपको पता चल जाएगा मसाला अच्छे से हो गया है। अभी देखिए अच्छे से ऑयल छोड़ने लगा है, मसाला अच्छे से हो गया है। अभी हम इसमें आलू डाल देंगे और परवल डाल देंगे। आलू को हाफ बॉयल करके हम रखे थे क्योंकि जब सब्जी बनाएंगे ये तुरंत हो जाएगा, ज़्यादा देर नहीं लगेगा। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा गर्म पानी इसमें डाल देंगे। जो आलू को बॉयल करके रखे थे इसका पानी था, गर्म है, अभी इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से डालिए, जितना पानी आप रखना चाहेंगे उसी के हिसाब से पानी डालिए। अभी हम इसको कवर कर देंगे और आलू परवल अच्छे से होने तक इसको पकाएंगे। अभी चेक करेंगे। अभी देखिए परवल अच्छे से हो गया है, आलू भी अच्छे से हो गया है। अभी परवल आलू अच्छे से हो गया है। अभी हम इसमें जो कस्तूरी मेथी रखे थे, गरम मसाला भी डाल देंगे जो रखे थे, और इसमें डाल देंगे कस्तूरी मेथी और कटे हुए धनिया पत्ता।
और अभी हम इसको एक दो मिनट के लिए पकाएंगे और इसके बाद निकाल देंगे। जो कस्तूरी मेथी का जो फ्लेवर है ये सब्जी में अच्छे से आ जाएगा, इसीलिए इसको एक दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी देखिए दो मिनट हो गया है, अभी इसको दूसरे बर्तन में निकाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से, कितने जल्दी आप बिना प्याज लहसुन के परवल आलू के सब्जी बना सकते हैं। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you.